टैक्स सेविंग की चिंता हम सबको होने लगी है। ऐसे में किसी न किसी ने आपको PPF Account में पैसे लगाने की एडवाइस तो ज़रूर दी होगी, लेकिन पीपीएफ में ही पैसे क्यों लगाए जाएं? बैंक के fixed deposit में क्या खराबी है? इंश्योरेंस स्कीम भी तो अच्छी होती है और आजकल म्यूचुअल फंड की भी खूब चर्चा हो रही है, तो फिर PPF Scheme ही क्यों? आज हम इस वीडियो में आपके इन्हीं सवाल के जवाब देंगे और इसके साथ ही हम आपको PPF account के बारे में सब कुछ बताएंगे और ये भी बताएंगे कि पीपीएफ में इन्वेस्ट करने पर आपको कितनी मैच्योरिटी की रकम मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मैं सविता मिश्रा और आप देख रहे हैं चैनल Aapka Paisa. तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि पीपीएफ में इन्वेस्ट करने से टैक्स सेविंग किस तरह से होती है। दोस्तों, सरकार कई इन्वेस्टमेंट्स पर टैक्स छूट देती है। section 80C के मुताबिक आप पीपीएफ में जितना पैसा जमा करेंगे उतना पैसा आपकी टैक्सेबल इनकम से घट जाएगा। टैक्सेबल इनकम यानी आपकी वो इनकम जिस पर टैक्स लगेगा। अब टैक्सेबल इनकम घटेगी तो फिर आपका टैक्स भी कम हो जाएगा, लेकिन केवल पीपीएफ से ही इस तरह की टैक्स सेविंग नहीं होती है। इसके अलावा tax saving FD, insurance policy, ELSS, EPF जैसी और भी कई स्कीम हैं जिससे टैक्स की बचत होती है। तो फिर पीपीएफ ही क्यों? क्या पीपीएफ में ज़्यादा कमाई होगी? क्या इससे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा? तो दोस्तों आइए इसे भी समझ लेते हैं। आप जब PPF Account में पैसे जमा करते हैं तो सरकार आपको ब्याज देती है। ये ब्याज आमतौर पर बैंक के fixed deposit से अच्छा होता है। ट्रेडिशनल इंश्योरेंस स्कीम भी इस मामले में पीछे है। म्यूचुअल फंड का रिटर्न ज़रूर इससे अच्छा हो सकता है, लेकिन इसके रिटर्न का कोई भरोसा नहीं होता क्योंकि ये काफ़ी नीचे जा सकता है। और इसलिए अगर आप गारंटी के साथ बढ़िया इनकम चाहते हैं तो फिर पीपीएफ से बेहतर कोई स्कीम नहीं है। इसके अलावा PPF Account सबसे सेफ भी है क्योंकि इसका पैसा सरकार के पास जमा होता है और सरकार ही इस स्कीम पर ब्याज देती है। इसलिए आपको अपने पैसे और ब्याज को लेकर टेंशन करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। bank fixed deposit भी भरोसेमंद होता है, लेकिन पीपीएफ उससे दो कदम आगे है और म्यूचुअल फंड के रिटर्न की कोई गारंटी नहीं होती है क्योंकि इसका रिटर्न शेयर बाजार की चाल पर डिपेंड करता है। बाजार का सेंटीमेंट अच्छा रहा तो इससे सबसे अच्छा रिटर्न मिलेगा, लेकिन अगर मंदी का माहौल बन गया है तो फिर घाटा हो सकता है। पीपीएफ में पैसे जमा करने को लेकर काफ़ी आज़ादी है। आप साल में चाहे जितनी बार पैसे जमा कर सकते हैं। बस आपको ये ख्याल रखना है कि साल में कम से कम पाँच सौ रुपये ज़रूर जमा कर दें, नहीं तो पचास रुपये की पेनाल्टी लग जाएगी। fixed deposit और इंश्योरेंस में इस तरह की छूट नहीं है। इंश्योरेंस में तो आपको हर साल या हर महीने एक फिक्स्ड अमाउंट जमा करना ही है। हालांकि म्यूचुअल फंड में पैसे जमा करने को लेकर पूरी आज़ादी है। आपके पास जब जितना पैसे हो आप जमा कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड में तो पैसे जमा करने की कोई अपर लिमिट भी नहीं है।
आप चाहें जितना पैसे जमा कर सकते हैं, लेकिन PPF Account में आप डेढ़ लाख रुपए से ज़्यादा जमा नहीं कर सकते हैं। इंश्योरेंस स्कीम और बैंक एफडी में भी ऐसी कोई लिमिट नहीं है, लेकिन टैक्स सेविंग के लिए आप डेढ़ लाख रुपए से ज़्यादा नहीं क्लेम कर पाएंगे। तो अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आ रही है तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पैसा वापस पाने के मामले में पीपीएफ थोड़ा पीछे है, क्योंकि आपका अकाउंट जब 15 साल पुराना हो जाएगा तभी आपका जमा पैसा वापस मिलेगा, लेकिन दूसरी तरफ टैक्स सेविंग fixed deposit का पैसा आपको 5 साल में ही वापस मिल जाएगा। टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड का पैसा भी आप 3 साल बाद कभी भी निकाल सकते हैं, लेकिन इंश्योरेंस स्कीम और PPF Account ही ऐसे हैं जहां से पैसा वापस पाना उतना आसान नहीं है। पीपीएफ से आपको शुरुआती सालों में लोन मिल सकता है, लेकिन अमाउंट काफ़ी कम होगा। हालांकि 5 साल बाद आप PPF Account बंद कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए बच्चों की पढ़ाई या इलाज जैसी बड़ी वजह होनी चाहिए। इसके अलावा आपके लिए ब्याज दर 1% घटा दिया जाएगा। खाता खुलवाने से लेकर बंद होने तक का ब्याज फिर से कैलकुलेट किया जाएगा। इसके बाद जो रकम आएगी वही आपको वापस मिलेगी। इंश्योरेंस स्कीम भी 10 से 20 साल में मैच्योर होती है और वहाँ मैच्योरिटी से पहले पैसा पाना संभव नहीं है। हालांकि इंश्योरेंस स्कीम से लोन मिल जाता है। तो इस कंपैरिजन के बाद हम ये कह सकते हैं कि PPF Scheme के 3 बड़े फायदे हैं। पहला फ़ायदा है सेफ्टी का। ये स्कीम सबसे सुरक्षित है, आपको कोई टेंशन नहीं होगी। और दूसरा फ़ायदा है रिटर्न, इसमें सेफ्टी के साथ बेहतर रिटर्न मिल जाता है। और तीसरा फ़ायदा है पैसे जमा करने की आज़ादी, आप इसमें कभी भी कितना भी पैसा जमा कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम आपको एक ऐसी ट्रिक बताएंगे जिसका यूज़ करके आप PPF Account से ज़्यादा इंटरेस्ट कमा सकेंगे। ज़्यादा इंटरेस्ट कमाने के लिए आपको बस investment का सही टाइम चुनना होगा। वैसे तो आप PPF Account में कभी भी पैसे जमा कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी महीने की 5 तारीख तक पैसा जमा कर देंगे तो ज़्यादा कमाई होगी, क्योंकि ऐसा करने पर आपको उस महीने का ब्याज भी मिल जाएगा। 5 तारीख के बाद पैसा जमा करने पर आपको उस रकम पर अगले महीने से ब्याज मिलेगा। इस तरह अगर आप हर महीने 5 तारीख से पहले पैसे जमा करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। इंटरेस्ट की बात हो रही है तो हम आपको ये भी बता दें कि PPF interest rate fix नहीं होता है। सरकार हर 3 महीने में पीपीएफ के interest rate की समीक्षा करती है और अगर ज़रूरत हुई तो इसका रेट बदल दिया जाता है। फिर भी हमेशा इसका रेट बैंक के fixed deposit से अच्छा रहता है। हालांकि ये भी ख्याल रखिए कि पीपीएफ का ब्याज 31 मार्च को जुड़ता है, जबकि एफडी का इंटरेस्ट हर 3 महीने में जुड़ता है।
इसके बावजूद पीपीएफ से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता है। दोस्तों, पीपीएफ से अच्छी कमाई करने का एक और बहुत अच्छा तरीका है। इस तरीके से आप हर महीने सिर्फ दस हज़ार रुपये जमा करके एक करोड़ से ज़्यादा रुपए इकट्ठा कर सकते हैं। बस इसके लिए आपको PPF Account के एक्सटेंशन फैसिलिटी का यूज़ करना होगा। PPF Account ko aap 15 साल के बाद जब तक चाहें जारी रख सकते हैं, यानी आप इसमें पैसे जमा करते रह सकते हैं और जब तक आप इसमें पैसे जमा करेंगे आपको बेहतरीन ब्याज मिलता रहेगा। 15 साल पूरे होने के बाद आप इस अकाउंट को 5 साल के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। वो 5 साल पूरे हो जाएं तो फिर से 5 साल के लिए आगे बढ़ा सकते हैं। इस तरह आप पूरी ज़िंदगी PPF Account को एक्सटेंड कर सकते हैं, यानी आप इस अकाउंट का यूज़ करके अपने बुढ़ापे के लिए अच्छी रकम इकट्ठा कर सकते हैं। अब हम आपको एक एग्जाम्पल देकर बताते हैं कि किस तरह PPF Account के एक्सटेंशन से आप ढेर सारा पैसा बना सकते हैं। मान लीजिए आप PPF Account में हर महीने दस हज़ार रुपये जमा करते हैं और उस पर पूरे पंद्रह साल 7.1% का ब्याज मिलता है, तो 15 साल बाद मैच्योरिटी पर हमें इकतीस लाख अट्ठावन हज़ार दो सौ तिरपन रुपये मिलेंगे। लेकिन अगर हम मैच्योरिटी पर पैसा नहीं निकालते हैं और उसे अगले पाँच साल के लिए बढ़ा देते हैं, यानी पाँच साल और पैसे जमा करते हैं, तो हमें 20 साल बाद इक्यावन लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ छियानवे रुपये मिलेंगे। यानी पाँच साल के इस एक्सटेंशन से हमारे करीब 20 लाख रुपए ज़्यादा होंगे। अगर इसके बाद आप फिर से पाँच साल का एक्सटेंशन लेते हैं तो 25 साल बाद आपके PPF Account में करीब 80 लाख रुपए होंगे। और अगर आप 30 साल तक PPF Account में पैसे जमा करते रहे तो करीब एक करोड़ बीस लाख रुपए हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस बड़ी रकम के इकट्ठा होने की एक वजह तो पीपीएफ का interest rate है, लेकिन दूसरी वजह है डिसिप्लिन। अगर आप लंबे समय तक रेगुलर डिपॉजिट करेंगे तो आसानी से एक बड़ी रकम इकट्ठा हो जाएगी। लेकिन इस रेगुलर डिपॉजिट के लिए सबसे पहले आपको PPF Account खुलवाना होगा। तो आइए ये भी बताते हैं कि PPF Account कहाँ खुलवाना सबसे अच्छा रहेगा। दोस्तों, आप PPF Account किसी भी बड़े बैंक में खुलवा सकते हैं। देश के करीब 30 बड़े बैंक में ये अकाउंट खुल जाएगा। इसके अलावा आप post office में भी इस अकाउंट को खुलवा सकते हैं। जिस भी post office में दो या उससे ज़्यादा लोग काम करते हैं वहाँ ये अकाउंट खोला जा सकता है। इस अकाउंट को खुलवाने के लिए आपको एक फ़ोटो, पैन और आधार की कॉपी लेकर जाना होगा। कभी-कभी बैंक के कर्मचारी इस अकाउंट को खोलने में आनाकानी करते हैं, लेकिन आप जोर देंगे तो अकाउंट ज़रूर खोल देंगे। खाता खुलवाने के बाद आप इस अकाउंट को दूसरे बैंक या फिर post office में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्तों, PPF Account पर मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर टैप करना ना भूलिए।
इससे आपको यूज़फुल वीडियो की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलेगी और आप बिना किसी एड ब्रेक के पूरा वीडियो आसानी से देख सकेंगे।